Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज की इस video में हम बात करेंगे Thomas Hardy की biography के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। Thomas Hardy एक इंग्लिश नॉवेलिस्ट और पोएट थे और अपने नॉवेल्स और पोएट्री दोनों में ही रोमांटिसिज्म और साथ ही साथ विलियम वर्ड्सवर्थ की पोएट्री से काफ़ी प्रभावित थे, इन्फ्लुएंस्ड थे। और ये विक्टोरियन सोसाइटी को बहुत क्रिटिसाइज़ किया करते थे, स्पेशली जो रूरल ब्रिटेन के लोगों के प्रति उनका बिहेवियर था उसके लिए। हार्डी ने अपनी पूरी ज़िंदगी पोएम्स लिखी और अपने आप को प्राइमरली पोएट ही मानते थे, लेकिन 1898 तक उनकी कोई भी पोएम्स की कलेक्शन पब्लिश नहीं हुई थी, बल्कि शुरुआत में उनको अपने नॉवेल्स के कारण ही पहचान मिली, फेम मिली, जैसे कि far from the madding crowd जो कि 1874 में पब्लिश हुई, टेस ऑफ the डर्बेविल्स 1891 में, the mayor of Casterbridge 1886 में, जूड द ऑब्स्क्योर 1895 में। और इनके अधिकतर नॉवेल्स में ट्रैजिक कैरेक्टर्स होते थे जो कि अपनी सामाजिक स्थिति या परिस्थिति और पैशन से जूझते हुए दिखाई देते हैं। Thomas Hardy का जन्म 2 जून 1840 में स्टिन्सफोर्ड के पादरी के इलाके के एक उपग्राम में हुआ था, जो कि दक्षिण पश्चिमी इंग्लैंड के एक काउंटी शहर के ईस्ट में है, जहां इनके पिता थॉमस एक राजमिस्त्री और लोकल बिल्डर थे और 1839 के अंत में इनकी मां जेमिमा से शादी की। जेमिमा एक पढ़ी लिखी औरत थी और उन्होंने ही थॉमस को 8 साल की उम्र तक पढ़ाया। हार्डी ने डॉर्चेस्टर में 1862 में लंदन जाने से पहले तक एज एन आर्किटेक्ट ट्रेनिंग ली और लंदन के किंग्स कॉलेज में पढ़ाई की, लेकिन लंदन में इनको घर जैसा कभी नहीं लगा, क्योंकि वो क्लास डिवीजन्स और समाज में उनकी हीनता को लेकर काफ़ी कॉन्शियस रहा करते थे। तो इस समय उन्होंने सोशल रिफॉर्म्स में भी भाग लिया और 5 साल बाद अपनी हेल्थ के कारण वापस डॉर्सेट आ गए और यहाँ वेमाउथ में सेटल हुए और अपने आप को राइटिंग में डेडिकेट कर दिया। 1870 में हार्डी एमा गिफर्ड से मिले और इन्हें उनसे प्यार हो गया और 1874 में हार्डी ने एमा से शादी कर ली।
1885 में थॉमस और उनकी वाइफ मैक्स गेट नाम के हाउस में रहने लगे। ये घर खुद Thomas Hardy ने डिज़ाइन किया था और इनके भाई ने बनाया था। कई सालों बाद 1912 में एमा की डेथ हो गई, जिससे हार्डी को बहुत सदमा लगा और उनकी पोएम 1912-13 उनकी वाइफ की डेथ को दर्शाती है। 1914 में हार्डी ने अपनी सेक्रेटरी फ्लोरेंस एमिली से शादी कर ली, जो कि उनसे उम्र में बेहद छोटी थी। लेकिन वो अपनी फर्स्ट वाइफ की डेथ के सदमे से अभी तक उबरे नहीं थे और इसके लिए पोएट्री लिखा करते थे। 1910 में हार्डी ऑर्डर ऑफ मेरिट के मेंबर बने और उन्हें पहली बार नोबेल प्राइज इन लिटरेचर के लिए नॉमिनेट भी किया गया। दिसंबर 1927 में हार्डी प्लरसी से ग्रसित हो गए और 11 जनवरी 1928 को मैक्सगेट में ही उनका निधन हो गया, जहां अपने डेथ बेड पर उन्होंने अपनी वाइफ के लिए अपनी आखिरी पोयम डिक्टेट की थी। 16 जनवरी को उनका अंतिम संस्कार हुआ और ये बेहद कंट्रोवर्शियल घटना थी, क्योंकि हार्डी की इच्छा थी कि उनकी बॉडी उनकी फर्स्ट वाइफ एमा के ग्रेव में ही दफनाई जाए, लेकिन इनके एग्जीक्यूटर सिडनी कॉकेरल ने इंसिस्ट किया कि उन्हें एबे के फेमस पोएट्स कॉर्नर में दफनाया जाए। तो एक कॉम्प्रोमाइज़ किया गया और हार्डी के दिल को स्टिन्सफोर्ड में एमा के साथ और इनकी एशेस को पोएट्स कॉर्नर में दफनाया गया। हार्डी की सेकेंड वाइफ ने इनकी biography को भी पब्लिश कराया। हार्डी के Works को कई यंग राइटर्स जैसे D H Lawrence, Virginia Woolf द्वारा एडमायर किया गया। अगर बात करें इनके नॉवेल्स की, तो हार्डी का first novel the poor man and the lady, जो कि 1867 में लिखा गया था, इसे कोई पब्लिशर नहीं मिल पाया। हार्डी ने तब इसे अपने मेंटर और फ्रेंड जॉर्ज मेरेडिथ, जो कि विक्टोरियन पोएट और नॉवेलिस्ट थे, उन्हें दिखाया, जिन्होंने देखा कि यह नोवेल बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली कंट्रोवर्शियल है और अगर हार्डी ने इसे पब्लिश करा दिया तो फिर वो फ्यूचर में कभी कुछ और पब्लिश नहीं करा पाएंगे। तो हार्डी ने भी उनकी एडवाइस मान ली और इसकी मैनुस्क्रिप्ट को भी डिस्ट्रॉय कर दिया। इसके बाद हार्डी ने गुमनाम रूप से दो नए नॉवेल्स लिखे, डेस्परेट रेमेडीज 1871 में और अंडर द ग्रीनवुड ट्री 1872 में।
इसके बाद ही 1873 में वो एमा से मिले थे और 1873 में उन्होंने a pair of blue eyes लिखा, जो कि हार्डी और एमा की कोर्टशिप को दिखाता है और ये उन्होंने खुद के नाम से ही लिखा। 1874 में far from the madding crowd लिखा, जिसमें हार्डी ने पहली बार वेसेक्स वर्ड का यूज़ किया, जहां पर उनके नोवेल्स निर्धारित हैं। तो ये वेसेक्स इंग्लैंड के पश्चिम के एक क्षेत्र को कहा गया है। और ये नोवेल बहुत सक्सेसफुल रहा कि Thomas Hardy ने अपना आर्किटेक्चरल वर्क छोड़ दिया और लिटरेरी करियर अपना लिया। और अगले 25 सालों में उन्होंने 10 और नोवेल्स प्रोड्यूस किए। 1878 में ये लंदन आ गए और इन्होंने the return of the native लिखा और 1880 में अपना इकलौता historical novel the trumpet mare publish किया। टू ऑन अ टावर 1882 में, जो कि एस्ट्रोनॉमी की दुनिया में सेट एक रोमांस स्टोरी है, इसे पब्लिश किया। फिर 1885 में वे मैक्सगेट चले गए और वहाँ उन्होंने तीन नोवेल लिखे, the mayor of Casterbridge 1886 में, द वुडलैंडर्स 1887 में और टेस ऑफ द डर्बेविल्स 1891 में, जिसमें टेस ऑफ द डर्बेविल्स को बहुत क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा। जूड द ऑब्सक्योर, जो कि 1895 में पब्लिश हुआ था, इसे और ज़्यादा नेगेटिव रिस्पॉन्स मिला इसके सेक्स, रिलीजन और मैरिज के कंट्रोवर्शियल ट्रीटमेंट के लिए, और इसकी कॉपी को वेकफील्ड के बिशप ने जलाया भी था, जिसके लिए हार्डी ने ह्यूमरसली कहा था कि मुझे नहीं जला पाने की निराशा से बिशप ने बुक जलाई। पर इसके बाद माना जाता है कि हार्डी ने नोवेल्स लिखने छोड़ दिए। अगर बात करें इनकी पोएट्री की, तो इन्होंने कई पोएम्स लिखी। 1898 में हार्डी ने वेसेक्स पोएम्स, जो कि इनकी पोएट्री की फर्स्ट वॉल्यूम थी, पब्लिश की। हार्डी की कई पोएम्स की theme disappointment in love and life और भाग्य की भ्रष्टता है। 1901 में उन्होंने poems of the past and the present publish की। 1914 में satires of circumstance, the man he killed, जो कि एक वॉर पोएम थी, इसे लिखा। द पोएम्स ऑफ 1912-13 इनकी पोएट्री का बेस्ट कलेक्शन है, जिसे इन्होंने अपनी वाइफ के डेथ के बाद लिखा। और इस तरह से Thomas Hardy को ट्वेंटिएथ सेंचुरी का ग्रेट पोएट माना जाता है। तो ये थी Thomas Hardy की biography. आई होप आपको video Pasand aayi होगी। Thank you.